हेलो, नमस्कार, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। कैसे हैं आप? और आपकी पढ़ाई अच्छी चल रही होगी। हमने कौन सा जो पेपर है वो शुरू किया हुआ है, एक बार हम थोड़ा सा पीछे की बात कर लेते हैं, क्योंकि आपको ये बताना जरूरी है साथ साथ में, नहीं तो भूल जाओगे, है ना, फिर कहोगे क्या पता मैडम। तो देखो जी, हमारा जो B.Ed, B.Ed 1st year का, B.Ed 1st year का जो पेपर थर्ड है ना, पेपर थर्ड वो हम लोग कर रहे हैं, ठीक है ना। इसके यूनिट वन, इसके यूनिट वन जो है वो हमने स्टार्ट की हुई है। इस यूनिट का नाम क्या है? शिक्षण और अधिगम, ठीक है ना। इस यूनिट का नाम मैंने आपको बताया था, इस यूनिट का नाम है शिक्षण व अधिगम। शिक्षण को हम लोग क्या कहते हैं इंग्लिश के अंदर? शिक्षण को बोलते हैं टीचिंग। क्या बोलते हैं? टीचिंग। और अधिगम यानी कि लर्निंग, टीचिंग एंड लर्निंग। आप यहां क्या लिख सकते हो? एंड, टीचिंग एंड लर्निंग, ठीक है। तो शिक्षण का हमने एक जो क्वेश्चन है वो हम कर चुके हैं, जो इसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था वो पहला वो हमने कर लिया। आज का क्वेश्चन भी उतना ही इंपॉर्टेंट है कि शिक्षण का मतलब होता है टीचिंग। देखो, जब भी कोई भी आ, बच्चे को कुछ सिखाना हो तो टीचर का महत्वपूर्ण रोल होता है। टीचिंग का जो है वो बड़ा महत्वपूर्ण रोल है। अगर टीचर बढ़िया होगा, पढ़ाने वाला बढ़िया होगा, तो वो बच्चों को उतना ही आसानी से सिखा पाएगा और बच्चे उस बात को ग्रहण भी कर पाएंगे। अगर टीचर की टीचिंग में ही दम नहीं है तो फिर बच्चा कभी भी कुछ भी नहीं सीख पाएगा। क्योंकि बहुत बार ये देखा गया है कि जो ज्यादातर बच्चे हैं वो पढ़ाई को बीच में ही क्यों छोड़ देते हैं, क्योंकि उनके टीचर के अंदर कोई ना कोई कमी होती है। और आप लोगों को ये बात क्यों सिखाई जा रही है, आप लोगों को ये चैप्टर क्यों पढ़ाया जा रहा है, पेपर थर्ड क्यों आपको पढ़ाया जा रहा है टीचिंग एंड लर्निंग का? क्योंकि आप खुद एक अध्यापक बनने वाले हो, तभी तो आप B.Ed कर रहे हो। आप अध्यापक बनने के बाद आपके अंदर वो क्वालिटी, वो एबिलिटी होनी चाहिए कि जो बच्चा है वो आपकी बात को ध्यान से सुने, समझे, सीखे और बच्चे के व्यवहार में क्या है परिवर्तन आ जाए, ठीक है ना। टीचिंग कोई ऐसी वैसी चीज नहीं है कि मतलब कोई भी जो बच्चा है, मान लो कोई भी इंसान है, उसने B.Ed कर ली, एमए कर ली और वो टीचर बनकर खड़ा हो गया। ऐसे तो जो टीचर होते हैं वो कुछ ना कुछ तो पढ़े ही होंगे, क्वालिफाइड होंगे, तभी तो वो टीचर है। लेकिन कोई विशेष टीचर क्यों, उसके अंदर क्या खासियत होती है कि भाई बच्चा कह देता है कि मुझे इसी टीचर से पढ़ना है, ये बहुत बढ़िया टीचर है, मुझे इसी से पढ़ना है। क्यों किसी खास टीचर के लिए बच्चा ऐसा बोलता है? क्योंकि उसकी टीचिंग में दम है, उसकी टीचिंग में क्या है, दम है। ऐसे टीचर बहुत मान लो बढ़िया सूट बूट पहन के, अच्छे जूते, है ना, अगर जैसे मेल टीचर है तो अच्छा पैंट शर्ट, अच्छा कोट पहन के, अच्छे बाल बुल बना के, है ना, फीमेल है तो अपनी बढ़िया कपड़े वगैरह डालकर आ जाए और पढ़ाने लग जाए। पढ़ाना आता ही ना हो तो बच्चा कभी भी प्रभावित नहीं होगा। इसके विपरीत कोई सिंपल सा टीचर है, वो कहते हैं ना, चाहे वो कुर्ता पजामा डालकर आ जाए, लेकिन वो पढ़ाई इतने बढ़िया तरीके से कि बच्चे के बिल्कुल दिमाग के ऊपर छप जाए, तो बच्चा उस टीचर से बार बार पढ़ना चाहेगा। क्योंकि जो टीचिंग होता है वो शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के अंदर सबसे महत्वपूर्ण रोल अदा करता है, करता है ना, सबसे महत्वपूर्ण रोल अदा करता है। स्कूल के अंदर अनेकों टीचर होते हैं, क्यों किसी टीचर के लिए बच्चा ये कहता है कि ये टीचर मुझे सबसे अच्छा लगता है, क्यों? क्योंकि उसकी टीचिंग के अंदर दम है भाई। फिर शिक्षण का हमने पढ़ लिया था पिछली क्लास में ही। आज हम ये भी देखेंगे कि जो टीचिंग होती है, जो शिक्षण होता है, उसकी विशेषताएं क्या होती है, उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती हैं, क्या क्या विशेषताएं होती है एक टीचिंग के अंदर, ठीक है। तो आपका ये अलग से 16 नंबर का क्वेश्चन बनता है कि टीचिंग के अंदर शिक्षण की विशेषताएं क्या क्या होती हैं, ठीक है। तो ये कहता है कि शिक्षण का कोई अर्थ है या उस कॉन्सेप्ट, प्रत्यय का मतलब क्या होता है, कॉन्सेप्ट। टीचिंग के कॉन्सेप्ट को समझने के लिए शिक्षण की विशेषताओं को जानना आवश्यक है, ठीक है ना। इसके कॉन्सेप्ट को समझने के लिए क्या आवश्यक है कि इसकी विशेषताओं को जानना। शिक्षण की प्रक्रिया निरंतर चलती है। पहली बात तो क्या है कि इसकी जो प्रक्रिया है, ठीक है ना, वो निरंतर लगातार चलेगी। इसकी जो प्रोसेस है वो कंटिन्यू प्रोसेस होती है, ठीक है। हम लोग क्या कहेंगे, शिक्षण की प्रक्रिया है वो क्या चलेगी, लगातार चलेगी। कि शिक्षण एक ऐसी प्रक्रिया है जो लगातार चलती है, यह कभी भी नहीं रुकती, है ना। ये हमने बात की थी ना कि प्रत्येक व्यक्ति जन्म से लेकर, जन्म से लेकर मृत्यु तक, जन्म से लेकर मृत्यु तक कुछ ना कुछ सीखता रहता है, सीखता है ना। जब एक बच्चा जन्म लेता है तो जन्म लेते ही वो वातावरण के साथ एडजस्टमेंट करना शुरू कर देता है। ये बात मैंने आपको बताई थी जब पेपर वन करवाया कि जब एक बच्चा जन्म लेता है तो बच्चे का जो वजन है वो सात दिन तक लगातार घटता रहता है, क्योंकि बच्चे को बाहर के वातावरण के साथ एडजस्टमेंट करना नहीं आता। उसको सर्दी, गर्मी, धूल, धूप, आंधी में रहने की आदत नहीं है। लगातार वजन घटेगा, लेकिन सात दिनों के अंदर बच्चा वातावरण से अनुकूलन करना सीख जाएगा। वो सीख जाएगा कि किस प्रकार एडजस्टमेंट करनी है इस एनवायरनमेंट के साथ। धीरे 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 बच्चा सभी प्रतीकों को ग्रहण करता है, है ना। जन्म से लेकर मृत्यु तक सीखता है भाई। अब जैसे किसी की उम्र 40 साल हो जाए, 43 साल हो जाए, 50 साल है, 70 साल है, तो क्या वो ये सीखना बंद कर दे? नहीं। जिस दिन व्यक्ति ये सोच लेता है ना कि अब मुझे सीखना कुछ नहीं है, मुझे सब कुछ आता है, वहीं पर उसकी नॉलेज को फुल स्टॉप लग जाता है।
हम हमेशा कुछ ना कुछ सीखते हैं। हमारे मित्र हमें सिखाते हैं, रिश्तेदार हमें सिखाते हैं, हमारी अच्छी जो किताबें हैं ना वो सिखाती है। एक अच्छी कित-, जो किताब है वो व्यक्ति का जीवन बदल सकती है, है ना। तो जन्म से लेकर मृत्यु तक कुछ ना कुछ व्यक्ति सीखता ही रहता है। उसके बाद शिक्षण एक सामाजिक प्रक्रिया है। ये कैसी प्रक्रिया है? सामाजिक है, सोशल प्रोसेस है। हम जानते हैं कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, वह समाज में रहता है, है ना। जो कहते हैं ना, जो समाज से परे होगा या तो वो पशु होगा या देवता होगा, मानव तो समाज में रहेगा। जो शिक्षण है वो समाज से संबंधित है, ठीक है ना। तो समाज के लिए वे समाज में रहकर होता है शिक्षण। शिक्षण सामाजिक प्रक्रिया है ना। जो शिक्षण है वो समाज के लिए होता है। हम क्यों सीखते हैं? समाज में अपना एक सम्मानित जीवन जीने के लिए, कि समाज में हमारा जीवन है ना वो सम्मान से भरा हुआ हो, सम्मान से क्या हो, भरा हुआ हो, सम्मानित जीवन जीने के लिए हम लोग सीखते हैं और समाज में रहकर ही हम लोग सीखते हैं। तो जो शिक्षण की प्रक्रिया है ना, एक अनुभवी व्यक्ति अनुभवहीन व्यक्ति को ज्ञान प्रदान करता है। जैसे मान लो हमसे कोई बड़ा है या हो सकता है बराबर का हो, छोटा हो, ज्ञान तो हमें किसी से भी मिल सकता है। जिसको अनुभव होता है, एक्सपीरियंस होता है, वो किसको ज्ञान देता है? जो अनएक्सपीरियंस होता है। जिसको ज्ञान नहीं होता, अनुभवहीन होता है, उसको अनुभव दे देता है, ठीक है। तो उसे प्रभावित करता है। शिक्षण के बारे में शर्मा ने क्या लिखा है कि शिक्षण एक सामाजिक प्रक्रिया है, यह सोशल प्रोसेस है भाई। यह प्रक्रिया समाज में संपन्न की जाती है और समाज का क्या होता है, विकास होता है। शिक्षण एक सामाजिक प्रक्रिया है और यह प्रक्रिया समाज में संपन्न की जाती है और व्यक्ति का क्या हो जाता है, समाज का और क्या होता है, विकास होता है, ठीक है, क्लियर। उसके बाद शिक्षक, आ, शिक्षण एक अंतःक्रियात्मक प्रक्रिया है, ठीक है ना, अंतःक्रियात्मक प्रक्रिया है, अंतःक्रियात्मक प्रक्रिया है भैया, ठीक है ना, इंटरेक्शन है, अंतःक्रियात्मक मना इंटरेक्शन है। अनुभवी व्यक्ति अध्यापक विद्यार्थी को क्या करता है, विचारों का आदान प्रदान करता है। जो एक अध्यापक और विद्यार्थी के बीच में जो बातचीत होती है उसको हिंदी में तो कहा जाता है अंतःक्रिया और इंग्लिश में कहा जाता है इंटरेक्शन। वो शिक्षण कभी भी अच्छा नहीं समझा जाता जिसके अंदर टीचर ही टीचर बोल रहा हो और बच्चे सुन रहे हो। ऐसा क्वेश्चन कई बार आ जाता है कि भाई एक जो कक्षा है उसके अंदर टीचर तो बोल रहा है और बच्चे सभी सुन रहे हैं, क्लास बिल्कुल शांत है, वो कक्षा बढ़िया है या एक ऐसी क्लास जहां पर बच्चे भी बोलने, बच्चों के भी बोलने की आवाजें आ रही है, टीचर की भी, यानी कि आपस के अंदर अंतःक्रिया, कन्वर्सेशन है, इंटरेक्शन हो रही है, तो कौन सी क्लास ज्यादा बढ़िया है? तो ऑब्वियसली जो सेकंड नंबर वाली जो क्लास है ना, जिसके अंदर इंटरेक्शन हो रही है, वो ज्यादा बढ़िया है। जहां पर टीचर भी बोल रहा है, बच्चे भी बोल रहे हैं, आपस के अंदर बातचीत हो रही है बढ़िया बढ़िया तरीके से, वो सबसे बढ़िया क्लास मानी जाती है। ठीक है, तो एक अनुभवी व्यक्ति यानी कि जो अध्यापक है वो विद्यार्थियों को क्या करता है, विद्यार्थी के बीच दोनों के अंदर बातों का क्या होता है, आदान प्रदान होता है। यह प्रक्रिया, यह जो प्रोसेस है वो कहाँ चलती है, वो विद्यालय की चार दीवारी के अंदर और बाहर दोनों जगह होती है भाई। अंदर भी होती है और कहाँ होती है, बाहर भी होती है। विद्यालय के अंदर और बाहर दोनों जगह होती है। एक दूसरे का सहयोग करते हैं, प्रभावित करते हैं और उनके बीच अच्छे संबंध होते हैं। विद्यार्थी के व्यवहार में परिवर्तन होते हैं और विद्यार्थी का क्या होता है, विकास होता है। ठीक है ना, यह क्या है, एक अंतःक्रियात्मक प्रक्रिया है। शिक्षण क्या है, एक अंतःक्रियात्मक प्रक्रिया है। आपको ये सारे जो पॉइंट्स मैं आपको करवा रही हूं, ये सारे के सारे आपको ध्यान रखने पड़ेंगे। इन्हीं पॉइंट्स को आपको एग्जाम में लिखना पड़ेगा। पहले आप थोड़ा शिक्षण के बारे में बताओगे, फिर इसकी विशेषताओं को आप वन बाय वन करके लिखोगे। ठीक है ना, इसकी विशेषताओं को लिखोगे, क्योंकि पहले हमने क्या देखा था, ये तो निरंतर चलती है, लगातार चलती है, और क्या है, ये एक सामाजिक प्रक्रिया है। अब हमने क्या पढ़ा कि शिक्षण एक अंतःक्रियात्मक प्रक्रिया है। ठीक है, शिक्षण से व्यवहार में परिवर्तन होता है। जब हम पढ़ाते हैं तो पढ़ने वाले के व्यवहार में क्या होता है, परिवर्तन। क्योंकि शिक्षा क्या करती है, शिक्षा, शिक्षा का काम ही है कि व्यवहार में परिवर्तन करना। शिक्षा क्यों लेते हैं हम लोग? व्यवहार में परिवर्तन करना। जिससे व्यवहार में परिवर्तन आ जाए वो उसको क्या बोलते हैं, उसको शिक्षा बोलते हैं, व्यवहार में परिवर्तन करना। तो क्या करता है, एक अनुभवी व्यक्ति अनुभवहीन व्यक्ति को सीख देता है, वह ज्ञान प्रदान करता है। जो व्यक्ति अनुभवहीन होगा ना, ठीक है ना, वो सीखेगा और उसके व्यवहार में क्या हो जाएगा, परिवर्तन हो जाएगा। अब मान लो आपको कोई चीज नहीं आती और आपको वो दूसरा सिखा रहा है, तो आपके व्यवहार में परिवर्तन हो गया ना, आप सीख गए उस चीज को। जो चीज पहले आपको नहीं आती थी अब आपको आ रही है। अब आप कहते हो ना जी मेरे को तो आती है ये चीज, पूछ लो चाहिए, हाँ ये काम ऐसा करना चाहिए मुझे पता है, चाहे पूछ लो, क्योंकि मैंने सीखा है। कि परिवर्तन पूर्ण रूप से स्थायी नहीं होते।
तथा बिल्कुल अस्थायी और क्षणिक भी नहीं होते। इसका क्या मतलब है कि ये जो परिवर्तन होता है ना, हमेशा स्थायी परमानेंट नहीं होते। ऐसा नहीं है कि एक बार इंसान ने कोई चीज सीख ली तो वो मरते दम तक नहीं भूलेगा, वो धीरे धीरे कई बार भूल भी जाता है, कई बार क्या हो जाता है, भूल भी जाता है। फिर परिवर्तनों के बिना व्यक्ति का व्यवहार परिस्थितियों के अनुरूप नहीं होता। क्लार्क क्या कहते हैं 1970 में, शिक्षण की प्रक्रिया के द्वारा विद्यार्थी के व्यवहार में क्या लाया जाता है, परिवर्तन लाया जाता है। शिक्षण की प्रक्रिया के द्वारा व्यक्ति के व्यवहार में क्या लाया जाता है, विद्यार्थी के व्यवहार में परिवर्तन लाया जाता है, ठीक है ना। तो ये व्यवहार में क्या है, परिवर्तन है। उसके बाद शिक्षण विकास की एक प्रक्रिया है, विकास की, शिक्षण किसकी एक प्रक्रिया है, विकास की, यानी कि आगे बढ़ने की, विकास की क्या है, एक प्रक्रिया है। शिक्षण की प्रक्रिया में एक अनुभव प्राप्त व्यक्ति बिना अनुभव वाले को देता है। देखो बार बार ये लाइन आ रही है, ठीक है ना। तो अनुभवहीन व्यक्ति के व्यवहार में क्या आ जाएगा, परिवर्तन आ जाएगा, और परिवर्तन आ जाएगा तो उसका विकास होगा। सीधी सी बात है, जब उसके व्यवहार में क्या आ जाएगा, परिवर्तन आ जाएगा, तो उसका क्या होगा, विकास होगा। इससे वह जो अपना निर्णय है वो कैसे ले लेगा, फ्री होकर लेगा, ठीक है ना। निर्णय क्या लेगा, फ्री होकर लेगा, और एनवायरमेंट के साथ क्या कर लेगा, एडजस्टमेंट कर लेगा। एनवायरमेंट के साथ क्या कर लेगा, एडजस्टमेंट कर लेगा। तो शेफलर क्या बोलते हैं, शिक्षण की प्रक्रिया का उद्देश्य है अधिगम कराना। हम बच्चे को क्यों टीचिंग क्यों करवाते हैं, बच्चे को अधिगम लर्निंग सिखाने के लिए, और जिसका संपादन ऐसे ढंग से होता है जिससे विद्यार्थी में स्वतंत्र रूप से निर्णय करने की योग्यता का क्या होगा, विकास होगा, ठीक है ना। जिससे विद्यार्थी में स्वतंत्र रूप से निर्णय करने की योग्यता का क्या होता है, विकास होता है, ठीक है। उसके बाद देखिए, शिक्षण एक उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया है। शिक्षण एक ऐसी प्रक्रिया है जिसका क्या होता है, कोई ना कोई उद्देश्य होता है। बिना उद्देश्य के तो हम कोई काम करते ही नहीं है। जिस भी काम का अगर कोई उद्देश्य ना हो तो वो काम करने का कोई फायदा ही नहीं है। तो शिक्षण क्या है, एक उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया है। शिक्षण कैसी प्रक्रिया है, उद्देश्यपूर्ण, यानी कि जिसका कोई ना कोई क्या होता है, उद्देश्य होता है। उद्देश्य ही नहीं होती कभी भी, कोई ना कोई बच्चे को सिखाने का कोई ना कोई उद्देश्य अवश्य होता है। बिना उद्देश्य की तो कल्पना भी नहीं की जा सकती कि टीचिंग की। बिना उद्देश्य शिक्षण की क्या नहीं की जा सकती, कल्पना भी नहीं की जा सकती, ठीक है। यानी कि कोई भी हम बच्चे को जब शिक्षा देंगे तो शिक्षा किस लिए देंगे कि बच्चा कुछ ना कुछ इससे जीवन में बनेगा, वो पैसा कमाने के लायक बनेगा, बच्चे के अंदर ज्ञान भरना है, जीवन जीने के योग्य बनाना है, समाज के काबिल बनाना है, ताकि वो सारे समाज को आगे लेकर जाए, समाज को बदले, गांव को बदले, शहर को बदले, देश को बदले और विश्व को बदले।
तो शिक्षा का कोई ना कोई उद्देश्य जरूर होता है। शिक्षण की प्रक्रिया का उद्देश्य क्या है? व्यक्ति के व्यवहार में परिवर्तन करना है, व्यक्ति का जो बिहेवियर है ना उसके अंदर चेंज करना है, ताकि उसका विकास हो चुके और वह हो सके और वह वातावरण में प्रभावशाली ढंग से अपना एडजस्टमेंट कर सके। शिक्षण एक त्रिध्रुवीय प्रक्रिया है, ट्राइपोलर है, ये मैंने आपको करवा दिया था, शिक्षण पिछली क्लास में करवाया था ना। ये ट्राइपोल, पोलर है, त्रिध्रुवीय प्रक्रिया है कि शिक्षण एक त्रिध्रुवीय प्रक्रिया है भाई, ठीक है ना। और इसमें तीन ध्रुव होते हैं, इन तीनों के सहयोग से शिक्षण प्रक्रिया क्या होती है, संपादित होती है, ठीक है। ब्लूम ने स्पष्ट किया कि तीन प्रकार के होते हैं, शिक्षण प्रक्रिया में तीन पक्ष शामिल होते हैं, ठीक है ना। एडम्स ने क्या कहा था, मैंने आपको बताई थी ये बात। एडम्स ने क्या कहा था, एडम्स ने कहा था कि शिक्षण क्या है, एक द्विध्रुवी प्रक्रिया है, यानी कि इन्होंने इसको बाइपोलर कहा था, बाइपोलर कहा था। लेकिन ब्लूम ने, जॉन डीवी ने इसको क्या कहा, इसको कहा नहीं ये ट्राइपोलर है। ये क्या है, ट्राइपोलर है, दो ध्रुवी नहीं होता। इन्होंने दो ही ध्रुव बताए। एक तो इन्होंने बताया कि शिक्षण की प्रक्रिया में एक तो शिक्षक होता है, ठीक है, और एक क्या होता है, विद्यार्थी होता है। एक तो शिक्षक होता है, एक विद्या विद्यार्थी लिख दिया गलती से। लेकिन जॉन डीवी और ब्लूम कहते हैं कि नहीं, इसके अंदर, ठीक है, शिक्षण प्रक्रिया के तीन पक्ष बताए, ये मैंने शिक्षा के बताए, एक मिनट ठहरो भाई, ये जो मैंने बताए हैं ना, ये तो मैंने शिक्षा के बताए हैं, ठीक है ना। एडम्स ने कहा शिक्षण, शिक्षा द्विध्रुवी है, और जॉन डीवी ने कहा कि ये त्रिध्रुवी है, जॉन डीवी ने, ठीक है। लेकिन शिक्षण प्रक्रिया, टीचिंग प्रोसेस, ये तीन प्रकार की होती है। एक तो टीचिंग के गोल्स होते हैं, शिक्षण उद्देश्य होते हैं, एक सीखने के अनुभव होते हैं, और एक व्यवहार में परिवर्तन आता है। ये तीन ध्रुवी है। ये टीचिंग है भी, वो एजुकेशन थी, समझ में आई बात। ये तो मैंने एजुकेशन के बारे में बताया, ठीक है ना। और ये क्या है, ये टीचिंग है। टीचिंग के बारे में क्या कहा जा रहा है कि ये ब्लूम ने बताया, ये किसने बताया, याद रख लेना, ब्लूम ने बताया। क्लियर हो गई ना बात या नहीं? ये ब्लूम ने बताया। और ये जो जॉन डीवी वाला है ना, ये एजुकेशन है, ये शिक्षा है। इन्होंने कहा कि शिक्षा जो है वो ट्राइपोलर होती है। एक तो शिक्षा के अंदर क्या होता है, अध्यापक होता है, एक तो अध्यापक होता है, और दूसरा विद्यार्थी होता है, ठीक है ना, और तीसरा क्या होता है, पाठ्यक्रम होता है, पाठ्यक्रम होता है। लेकिन ये टीचिंग गोल्स है, शिक्षण उद्देश्य जो है, शिक्षण के अंदर एक तो शिक्षा का उद्देश्य होता है, एक अनुभव होते हैं, एक्सपीरियंस होते हैं, और एक व्यवहार में क्या आता है भाई, परिवर्तन आता है। सीखने वाले के व्यवहार में क्या आ जाएगा, परिवर्तन आ जाएगा, ठीक। फिर देखिए आगे बात है कि जो शिक्षण है वो आमने सामने होने वाली प्रक्रिया है। शिक्षण एक ऐसी प्रक्रिया है जो आमने सामने होती है। कैसी प्रक्रिया है? आमने सामने होती है। इसमें विद्यालय के संकुचित वातावरण में अध्यापक और विद्यार्थी क्या होते हैं? आमने सामने होते हैं। और जो समाज के अंदर, बड़े वातावरण के अंदर अनुभवी व्यक्ति और अनुभवहीन व्यक्ति के व्यवहार में परिवर्तन होते हैं। अगर टीचर और विद्यार्थी आमने सामने ना हो और समाज में अनुभवशील व्यक्ति और अनुभवहीन आमने सामने ना हो तो ये प्रक्रिया संपन्न नहीं हो सकती। ठीक है। उसके बाद शिक्षण एक औपचारिक भी होता है, फॉर्मल, और अनौपचारिक भी। शिक्षण फॉर्मल, टीचिंग फॉर्मल भी हो सकती है और इनफॉर्मल भी हो सकती है। फॉर्मल भी हो सकती है और इनफॉर्मल भी हो सकती है। स्कूल के चार दीवारी में निश्चित समय में संपन्न किए जाने वाले शिक्षण को औपचारिक शिक्षण कहते हैं। देखो, जो शिक्षण है वो औपचारिक भी होता है और अनौपचारिक भी होता है। और अनौपचारिक शिक्षा का सबसे बड़ा जो केंद्र है वो क्या होता है? वो स्कूल होता है। औपचारिक शिक्षा यानी कि जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, फॉर्मल एजुकेशन, इसका जो सबसे बड़ा केंद्र है वो क्या होता है? स्कूल होता है। स्कूल के अंदर अध्यापक विद्यार्थी को क्या करते हैं? टीचिंग करवाते हैं, सिखाते हैं, उसको पढ़ाते हैं। यही होता है ना, स्कूल के अंदर अध्यापक जो है वो विद्यार्थी को पढ़ाते हैं, उसको टीचिंग करवाते हैं। एक निश्चित समय पर कक्षा लगती है, निश्चित समय पर पेपर होते हैं, निश्चित समय पर घंटी लगती है किसी विषय की, और निश्चित समय पर अगली कक्षा में प्रमोट किया जाता है। एक होता है अनौपचारिक। अनौपचारिक शिक्षण को इनफॉर्मल एजुकेशन कहते हैं। अनौपचारिक शिक्षण कभी भी कहीं भी किसी को भी दिया जा सकता है। जैसे एक बच्चा पार्क में गया खेलने के लिए और वहां पर सामने कोई अंकल बैठे हुए थे, कोई व्यक्ति था, उसने कहा भी तुम क्या करते हो? बोले अंकल मैं तो हर रोज शाम को खेलने आता हूँ। तो तुम कितना पढ़े हो? तो वो कह देगा जी मैं तो प्लस टू पढ़ा हूँ और फर्स्ट ईयर भी कर रहा हूँ नॉन अटेंडिंग। तो वो अंकल उसको बोल देता है भाई चलो ऐसा करो तुम कि तुम तो शाम को खेलने आए हो, नॉन अटेंडिंग कर रहे हो, तो बीए तो कर ही रहे हो, साथ में प्लस टू के बेस पर इतनी सारी HSSC की भर्तियां निकलती हैं, तुम उसका पेपर भर दो और तैयारी करो अपनी। तो उस लड़के को लगता है कि ये तो बात बड़ी बड़ी अच्छी है, अंकल ने तो मेरे को बड़ी अच्छी बात बताई कि मैं सुबह तो फ्री रहता हूँ, मैं तो शाम को खेलने आता हूँ चार या पाँच बजे, सुबह के टाइम में मैं कुछ घंटे अपनी नौकरी के लिए जो कंपटीशन एग्जाम की तैयारी के लिए मैं दे सकता हूँ। तो वहां पर उसने ये बात सीख ली, वो गया, उसने फार्म भरवा दिया और किताबें ले आया, पढ़ना शुरू कर दिया। तो शिक्षा देने का काम तो यहाँ भी हुआ है ना, ऐसा तो है नहीं कि शिक्षा नहीं मिली उसको, शिक्षा बढ़िया मिल गई। तो ये कौन सी शिक्षा है? ये अनौपचारिक शिक्षा है।
घर में माता पिता बच्चे को अनौपचारिक शिक्षा कभी भी कहीं भी दे देते हैं। बच्चा रात को लेट आया, ग्यारह बजे आया, तो माता पिता ने समझा दिया, अरे गलत बात है इतने लेट आना, ऐसे आजकल जमाना खराब है, समय से घर आना चाहिए, ज्यादा देर बाहर रहना अच्छी बात नहीं होती। बच्चे ने सीख लिया कि हाँ मेरे मम्मी पापा सही कह रहे हैं कि घर से बाहर ज्यादा देर अच्छी बात नहीं है रहना। तो ये क्या है, ये भी एक शिक्षण हुआ, वो कौन सा है, अनौपचारिक है, जिसके अंदर कोई भी नियम कायदा कानून कुछ नहीं लगा, लेकिन बच्चे ने तो नई बात सीख ली। कोई भी नियम कायदा कानून तो नहीं लगा, लेकिन बच्चे ने क्या कर ली, नई बात सीख ली।